दोस्तों आज अपने बात करने वाले हैं CTR के बारे में तो दोस्तों आपका कोई भी एडसेंस अकाउंट है अगर आप यूटूबर हो आप ब्लोगर हो या फिर आप मानें जी कोई भी यहांपी जो अदरवाइस वेबसाइट के उपर अकाम वग्यारा करते हो तो आपका जो एडसेंस अकाउंट है उसके अंदर CTR कई बार क्या होता है कि हई हो जाता है तो दोस्तों वो नए ने जोभी यूटूबर है या फिर जिन्होंने नए नए अभी जो है एडसेंस अकाउंट क्रियेट किया है सिर्फ उनीक हाई होता है तो वो वो क्यों होता है और उसको आप की तरीके से यहां पर ठीक कर सकती हो तो दोस्तो इसी वीडियो के अंदर मैं आपको पूरी जानकार भी बताने वाला हूँ तो नमस्कार दोस्तों स्वाव dough todavía का मेरे चैनल के अंदर चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं दोस्तों AdSense के अंदर आपने देखा होगा कि वाँपी जो है CPC, Impression, Click वगेरा काफी सारी चीज़ें आपको जो है देखने को मिल जाती है तो सबसे पहले तो आपको यापी जो है CPC के बारे में बता देता हूँ दोस्तों CPC होती है कि Cost पर Click दोस्तों Cost पर Click का मतलब होता है कि 0.01 अगर आपके पास यापी जो है CPC है और आपके मानेजिए Click कि यापी जो है Handled Click आपके पास आ चुके है तो 100 Click और 0.01 आपका यापी जो है एक डॉलर इसके अंदर आ लेजिए आपका AdSense के अंदर हो गया है यान कि ये एक डॉलर के निसानी हो गई है दोस्तों काफी सारे लोगों को यापी जो है CPC बिल्कुल 00 यापी मिलती है जो भी नए यूटूबर होते हैं या जिन्होंने निया AdSense अकाउंट अभी क्रियेट किया है उनका यापी जो है CPC बिल्कुल यापी जो है लो होता है बिल्कुल 00 ही होता है तो दोस्तों CTR का फिरिसके अंदर जो है क्या रूल होता है आपको बता देता हूं दोस्तों CTR का मतलब होता है क्लिक त्रू रेट यानि कि आपने जितना भी आपका तो मानीजे आपका जैसे 1000 यापी इंप्रेशन आ चुका है और दोस्तों 1000 इंप्रेशन के अंदर से मानीजे आपका जो CTR है वो यापे 10 आ चुका है तो दोस्तों 10 का मतलब होता है कि 1000 में से 10 यानि कि 100 में से 12 क्लिक होगी दो समेल्स आपके 20 क्लिक हो गही उसके अंदर यहां पर परभाव करता है, वो कम यहां पर जादा होती है, तो दोस्तों CTR जिन लोगों ने नया अपना ADCESS अकाउंट क्रेट किया है, जिनका अभी नया-नया ADCESS अकाउंट क्रेट हुआ है, दोस्तों उनको क्या करना होता है, कि उनके जो भी टॉप वीडियो बगेरा होते हैं, जो की सबसे ज्यादा यहां पर रैंक करते हैं, दोस्तों जब भी आपका CTR 10 से ऊपर चला जाए, तो आपके ADCESS अकाउंट को यहां पर प्रोब्लम हो सकती है, आपका ADCESS अकाउंट डिलीट हो सकता है, आपका ADCESS अकाउंट यहां पर डिसेबल भी हो सकत आता है, कि जो भी नया यूटूबर है, वो यहां पर ज्यादा इंकम नहीं कर सकें, जैसे जैसे 3-4 या 5 महिने हो जाएंगे, उसके बाद में आपको यहां पर कोई भी दिकत नहीं आईगी, तो दोस्तों अगर आपका CTR 10 से ऊपर जा रहा है, तो आपके चैनल को यहां पर माली जी आपका जो एड्स है, उसको यहां पर खत्रा हो सकता है, इसलिए आपको क्या करना है, कि आपके जो भी टॉप वीडियो होंगे, जो भी सच्छे ज्यादा यहां पर वाइरल हो रहे होंगे, आपको simply उन वीडियो को यहां पर उनकी एड बगेरा है, जो भी skippable एड है, वो दोनों एड आपको बंद कर देनी है, तो उसके लगवर 3-4 गंटे बाद में आप देख लेना, आपका CTR ओटोमेटिकली यहां पर नीचे आना स्टार्ट हो जाएगा, तो यहां पर इस सब क्यों होता है, इस चीज में आपको और बता देता हूँ, माली जी आपका इंप्रेशन है, वो यहां पर हजार हो चुका है, और आपका यहां पर 10% CTR आ चुका है, तो जैसे ही आप CTR को यहां पर बंद कर दोगे, अपनी एड वगिरा को आप बंद कर दोगे, तो आपका जो इंप्रेशन है, वो माली जी 10,000 पर चला जाएगा, और यहां पर जो CTR आपका जो सीट या जो एक आपको फास बदाईगा तो बताइए दोस्टों वीडियो आपको कैसा लगा अगर आपको वीडियो अच्छा लगा। वीडियो को ज़ादा ज़ादा सहर करें आप दोस्तों चैनल को ह bum लो चरू को क्वाट को अनुदा में नच्ट विडियो में